स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा आठ में विषय गणित की एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका का अगला पाठ, अध्याय नंबर बारह, घातांक और घात। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न देखिए, मान ज्ञात करना है, चार की घात है माइनस तीन। माइनस तीन का मतलब होता है किसी भी घात अगर माइनस तीन होती है तो उसको एक बट्टे कर दीजिए आप, तो इसका क्या हो जाएगा, एक बट्टे चार की घात तीन, मतलब कि एक बट्टे चौंसठ। इसी प्रकार देखिए एक बट्टे तीन की घात है माइनस चार, तो ये उल्टा हो जाएगा, तीन की घात क्या हो जाएगी चार, तीन की घात चार बट्टे एक बट्टे एक की घात चार, एक की घात चार एक होता है, तो तीन की घात चार क्या होता है, तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन, इक्यासी हो जाएगा उत्तर। अगला है सरल करना है, माइनस दो की घात सात है गुना माइनस दो की घात माइनस दस, माइनस दो की घात अगर कोई भी संख्या यहाँ पे माइनस दो है, यहाँ पे भी माइनस दो है, तो क्या होगा माइनस दो और जो माइनस दो तो ऐसे कैसे लिख देंगे, और जो ऊपर वाली संख्याएँ होती हैं वे माइनस में चली जाती हैं, तो क्या हो जाएगा, गुना हो रहा है तो दो माइनस दस ऊपर की घातें जुड़ जाती हैं, गुना के अंदर भाग के अंदर माइनस हो जाती हैं, तो यहाँ पे जोड़ेंगे तो सात प्लस माइनस दस, तो सात माइनस दस हो जाएगा माइनस तीन, माइनस तीन का मतलब एक बट्टे माइनस दो की घात तीन, ये उत्तर हो जाएगा। इसी प्रकार देखिए भाग के अंदर क्या होता है, अगर संख्याएं सेम होती हैं तो घातें माइनस में चली जाती हैं, तो पाँच की घात क्या हो जाएगा सात माइनस तीन, तो मतलब पाँच की घात चार। अगला है मानक रूप में व्यक्त करना है, पहला है छः हज़ार आठ सौ बहत्तर, मानक रूप क्या हो जाएगा छः पॉइंट आठ सात दो गुना दस की घात तीन। इसी प्रकार से सत्ताईस हज़ार तीन सौ दो पॉइंट तिहत्तर गुना दस की घात चार। अगला है निम्न संख्याओं को सामान्य रूप में व्यक्त करना है, तो चार पॉइंट छः एक गुना दस की घात पाँच है, दस की घात दस की घात पाँच का मतलब एक लाख, गुना करेंगे क्या हो जाएगा चार लाख इकसठ हज़ार। अगला है मान ज्ञात करेंगे, दो की घात जीरो प्लस तीन की घात एक गुना में है तीन की घात दो। अगर दो की घात जीरो होता है किसी भी संख्या, किसी भी संख्या की घात अगर जीरो है, कोई भी संख्या भली वो कितनी भी बड़ी संख्या अगर किसी की घात जीरो है तो वह एक होता है, उसका मान एक होता है। तो दो की घात जीरो का मतलब एक हो गया, प्लस तीन की घात माइनस एक मतलब एक बटे तीन, और तीन की घात दो गुना है, तो इसमें क्या हो जाएगा लसपा तीन आ जाएगा, तीन प्लस एक गुना तीन का स्क्वायर, तीन से तीन एक कट जाएगा तो चार तिया बारह उत्तर आ जाएगा। अगला देखिए मान ज्ञात करना है, समीकरण है, सॉल्व करेंगे हम, देखिए, एक बटे पाँच की घात क्या है? माइनस दो है। तो दोनों की तरफ़ माइनस दो माइनस दो। इसी प्रकार एक बटे दो की घात है माइनस तीन, दोनों तरफ़ माइनस तीन माइनस तीन उल्टा हो जाएगा। हमें पता है माइनस का मतलब उल्टा कर दीजिए संख्या को। तो ये क्या हो जाएगा? पाँच स्क्वायर बटे एक स्क्वायर। ये भी उल्टी हो जाएँगी, दोनों माइनस में है। तो दो की घात तीन बटे एक की घात तीन। भाग यहाँ पे देखिए, एक बटे तीन की घात क्या है? माइनस दो। फिर उल्टा हो जाएगा तो तीन का स्क्वायर बटे एक का स्क्वायर। पाँच का स्क्वायर पच्चीस होता है, दो का स्क्वायर आठ, तीन का स्क्वायर नौ। सत्रह भाग नौ उत्तर हो जाएगा। अगला है मानक रूप में व्यक्त करना है। हमें पता है पॉइंट हटा देंगे, जितने पॉइंट जिस पॉइंट के बाद जितनी संख्याएँ हैं उतने क्या लगा देंगे, दस की घात माइनस में माइनस में उतनी हम जोड़ देंगे। जैसे छः संख्याएँ हैं तो सात पॉइंट आठ गुना दस की घात छः। इसी प्रकार अगला क्या हो जाएगा, छः पॉइंट तीन सात दस की घात माइनस पाँच। अगला देखिए, निम्न संख्याओं का मानक रूप में व्यक्त करना है, सामान्य रूप में व्यक्त करना है मानक रूप से। ये मानक रूप में दे रखी है, दस की घात माइनस पाँच है, नीचे लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, एक लाख। भाग लगा देंगे कितना आ जाएगा, zero point zero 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 तीन ज़ीरो सात। अगला सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो पाँच सात तीन आठ। अगला है एक्स का मान ज्ञात करना है। देखिए पच्चीस है, पच्चीस को चेंज कर देंगे, पच्चीस क्या हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर। अब घाते घाते बराबर कर देंगे, दोनों तरफ की घातों का आधार सेम है इसलिए, तो दो एक्स प्लस एक माइनस दो बराबर तीन, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा हमारा, दो आ जाएगा। अगला है पृथ्वी का द्रव्यमान दे रखा है हमें पाँच पॉइंट नौ सात गुना दस की घात चौबीस किलोग्राम। चंद्रमा का द्रव्यमान कितना है, सात पॉइंट तीन पाँच गुना दस की घात बाईस किलोग्राम। दोनों का कुल द्रव्यमान क्या होगा, प्लस कर देंगे, उत्तर कितना आएगा हमारा, छः पॉइंट छः जीरो छः सौ चार पॉइंट पैंतीस गुना दस की घात बाईस किलोग्राम। तो ये था हमारा घात का, घातांक और घात का पूरा सॉल्यूशन डिटेल में। इसी प्रकार अन्य भी देखने के लिए जुड़ रही चैनल से। धन्यवाद।